Hey guys, welcome to Wifi Classes. मेरा नाम है गौरव और आज मैं आपके लिए एनटीपीसी के कुछ मॉक टेस्ट के क्वेश्चंस लेकर आया हूं दोस्तों, जिसकी हेल्प से आपको ये पता चलेगा कि भैया एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे और आपको कैसे अटेम्प्ट करना है। ठीक है, तो पैटर्न आप समझ लेना, बहुत हेल्प मिलेगी और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो ध्यान से पढ़ना, आपका टाइम बहुत क्रूशियल है। चलिए, ये क्वेश्चन आया था दोस्तों मॉक में कि the Comptroller and Auditor General of India CAG receives a salary. CAG मतलब क्या होता है दोस्तों? Comptroller and Auditor General of India की सैलरी कहाँ से रिसीव करता है वो, मतलब कित, मतलब कितनी सैलरी मिलती है उसको, तो उसको सैलरी मिलती है इक्वल टू द जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। दोस्तों जो सुप्रीम कोर्ट का जज होता है ना, जितनी सैलरी उसको मिलती है उतनी ही सैलरी अपने कैग को मिलती है। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि दोस्तों कैग मतलब ये होता है अपना कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, जो कि लेखा जोखा को पूरा अपना पूरा अकाउंट्स को ऑडिट करता है, और ये आर्टिकल 148 के तहत आता है कैग। तो सीधा सीधा क्वेश्चन आ सकता है कि भैया मतलब कैग का जो आर्टिकल है कौन सा है, तो 148 आपको याद रखना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो आगे क्या है, इसके बारे में थोड़ा लिखा हुआ है, पढ़ लो। The CAG receive salary equal to the जज of the Supreme Court, Supreme Court के जज के बराबर कैग को सैलरी मिलती है। दूसरा point, he is equivalent to a secretary level IAS officer to the government of India in rank. मतलब कैग की एक लेवल इतना शानदार लेवल है कि किसी आईएएस ऑफिसर के बराबर उसका ले-, लेवल होता है। किसका? अपने कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का, जो कि आर्टिकल 148 के तहत आता है। 148 में कैग आता है और 149 में कैग की सारी ड्यूटीज़ आती हैं। याद रखिएगा आर्टिकल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपकी हेल्प करना चाहता हूँ, इसलिए अच्छे से पढ़ना है ना। तीसरा point, the CAG is appointed for a period of 6 years और till he attains the age of 65 साल, विच एवर इज अर्लियर। या तो पूरा वो 6 साल तक काम करेगा या फिर 65 साल तक हो जाएगा जब तक काम करेगा। ओके, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, पूछ लेते हैं एग्जाम कि भैया उसकी जो अपॉइंटमेंट का कितने पीरियड क्या रहता है, या तो 6 साल या फिर 65 साल। ओके, ध्यान रखिएगा। लास्ट पॉइंट है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 148। देखो मैंने यही बताया कि आर्टिकल 148 में कैग के बारे में बताया गया है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, और आर्टिकल 149 में कैग की ड्यूटीज़ बताई गई है कि भैया वो क्या-क्या काम करेगा, तो ध्यान रखिएगा। तो इसमें बोला है article, according to article 148 the constitution of India, he is responsible for the financial audit of the union as well as the state government. तो भैया बात यह है कि ये अपनी यूनियन बोले तो अपनी सेंटर और स्टेट दोनों की फाइनेंशियल ऑडिट करेगा। मतलब जो सेंटर लेवल पे भी देखेगा भैया वो ऑडिट करेगा कि भैया क्या चल रहा है, कितना पैसा खर्च हो रहा है, कहाँ पुल बन रहे हैं, कहाँ डैम बन रहे हैं। तो इस चीज़ का ऑडिट कौन करेगा? अपना कैग। और स्टेट का भी, मान लो कैग को किसी ने, अ, जिम्मेदारी दे दी भैया अपने प्रेसिडेंट ने कि तुम मध्य प्रदेश में जाओ और मध्य प्रदेश में कहाँ कितना पैसा खर्च हो रहा है, कहाँ कितने पुल बन रहे हैं, कहाँ कितना डेवलपमेंट हो रहा है, जाके ऑडिट करो कि हाँ भैया सब कुछ प्रॉपर चल रहा है कि नहीं। तो वो मतलब एक पर्टिकुलर स्टेट पे भी काम कर सकता है, या फिर वो पंजाब चला जाएगा, पंजाब में जितना भी खर्चा हो रहा है कोई भी डेवलपमेंट का, तो वो जाके ऑडिट कर सकता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि वो पूरे यूनियन पे भी कर सकता है, पूरे सेंटर दिल्ली का भी और पर्टिकुलर स्टेट का भी। तो क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि सिर्फ वो, अ, सेंटर के लिए, यूनियन के लिए काम करता है या स्टेट के लिए। तो आपको पता होना चाहिए भैया कैग अपना दोनों के लिए काम करता है। ओके, बिल्कुल डीप में बताऊंगा अच्छे से ताकि आप समझ पाएँ, याद रखिएगा, भूलना मत भाई, बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। ठीक है, और क्या है देखो, एक ये मैथ का क्वेश्चन था, ऐसे ही मैंने ले लिया, मैंने कहा आपको बता दूं, हेल्प मिलेगी। इसमें पूछा है what is the least common multiple of six by five and eight by twenty five. अगर दोस्तों ऐसा क्वेश्चन दिख गया ना, what is the least common multiple, इसका मतलब ये होता है कि जो सिक्स बाय फाइव है, है ना, और ये एट बाय ट्वेंटी फाइव है, तो जो ऊपर जो लीस्ट कॉमन मल्टीपल रही है ना, उसका एलसीएम निकलेगा ऊपर वाले का, जो ऊपर वाले ने पूछा है वही निकलेगा ऊपर वाला, और नीचे निकलेगा L C H C F. एक बार फिर से बताऊंगा, अगर सिक्स बाय फाइव दिखा लिखा है और एट बाय ट्वेंटी फाइव लिखा है, तो जो पूछा है सबसे पहले लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो ऊपर वाले का एलसीएम का वही का वही निकलेगा लीस्ट कॉमन मल्टीपल, और नीचे वाले का एचसीएफ निकलेगा उल्टा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगर पूछ लिया उन्होंने कि भैया सेम टू सेम लिख कर दे देते और बोल देते एचसीएफ निकालो उसका, तो फिर क्या होगा, ऊपर वाले का जो पूछा है वही निकाल देते एचसीएफ, और जो नहीं पूछा वो एलसीएम नीचे वाले का निकाल देते। ये इस क्वेश्चन का खेल है और बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर ट्वेंटी फोर बाई फाइव है, क्योंकि सिक्स और एट का एलसीएम आता है ट्वेंटी फोर, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, इसलिए ट्वेंटी फोर, और पाँच और पच्चीस का एचसीएफ आएगा पाँच, तो आंसर होगा ये, ठीक है। ध्यान रखिएगा, मैं आपकी हेल्प करने के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें भैया। अगर एलसीएम पूछा है तो ऊपर वाले का एलसीएम, नीचे वाले का एचसीएफ, अगर एचसीएफ पूछा है तो ऊपर वाले का एचसीएफ, नीचे वाले का एलसीएम, बस ये इसका तरीका और ट्रिक है, ओके। अब देखो दोस्तों आगे क्या है शानदार क्वेश्चन, एक ही बढ़िया क्वेश्चन आया है। What is the least number which when divided by five six seven eight gives the remainder three is and is divisible by nine. तो भैया सबसे पहले आपको अगर पता होगा, अगर ये क्वेश्चन में मतलब मुझे सीधा क्लिक हुआ कि नाइन की डिविजिबिलिटी क्या होती है, तो दोस्तों नाइन की डिविजिबिलिटी क्या होती है कि जितने भी नंबर है सबको ऐड कर दो और नाइन से डिवाइड अगर हो रहा है तो भैया वो आंसर है। इसको देखो वन फोर सिक्स थ्री को ऐड करो, चार और एक पाँच है ना, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, नाइन से डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा, मतलब आंसर गलत। सेकंड नंबर का वन फाइव सेवन थ्री को कर रहे हो तो पाँच और एक छः, छः सात तेरह, तेरह तीन सोलह, सोलह नौ, नौ से डिवाइड हो रहा नहीं हो रहा, मतलब आंसर गलत है। तीसरे नंबर का देखो वन सिक्स एट थ्री है ना, तो क्या आठ छः चौदह, चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह, अठारह नौ से डिवाइड हो रहा, बिल्कुल हो रहा है। इसका मतलब आंसर सीधा सीधा आंख बंद करके मार दो, आपका आंसर बिल्कुल सही है। और आप इसको डिवाइड भी करके देख लो, पाँच छः सात आठ से आपका रिमाइंडर थ्री ही मिलेगा आपको। ये होता है दोस्तों तरीका। अब मुझे जितना पता वो बता दे रहा हूँ मैं आपको कि नाइन की डिविजिबिलिटी और थ्री की डिविजिबिलिटी सेम होती है। जो भी नंबर लिखा है उसको ऐड कर लो और उसको नाइन से डिवाइड कर दो। अगर नाइन से डिवाइड हो गया तो भैया वो डिविजिबल है नाइन से। सेम थ्री के साथ होता है, सारा नंबर टोटल कर लो, ऐड कर लो और थ्री से डिवाइड कर दो, अगर कट गया तो थ्री की डिविजिबिलिटी है। बस अभी इतना याद रखिएगा, ठीक है। और क्या है दोस्तों, एक ये बढ़िया सा क्वेश्चन आया है, लोग इसमें क्या पॉइंट की वजह से गलती हो जाती है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसको कैसे सॉल्व करते हैं। इस तरीके का अगर क्वेश्चन लिखा है तो पहले तो क्या करो, जैसे पॉइंट फोर का स्क्वायर लिखा है ना दोस्तों, तो इसको मैं एक बताऊंगा समझ जाना। पॉइंट फोर का स्क्वायर लिखा मतलब फोर फोर जो सिक्सटीन लिखो, और एक पॉइंट पे, एक पॉइंट पे मतलब स्क्वायर हुआ है, मतलब, मतलब एक डिजिट के बाद पॉइंट आया ना, तो अब जो स्क्वायर होने के बाद दो पे हो चला जाएगा वो। स्क्वायर हुआ ना दो पे, तो दो गिनो, एक दो, यहाँ लगा दो पॉइंट, जीरो मतलब जीरो पॉइंट वन सिक्स हो जाएगा। समझ में आया? अगर एक डिजिट के पहले पॉइंट लगा है, स्क्वायर होने के बाद दो डिजिट के बाद हो जाएगा वो, ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से यहाँ दो डिजिट पे लगा है, स्क्वायर होने के बाद चार पे हो जाएगा, तो करो इसको, तो फोर फोर जो सिक्सटीन करोगे, अब चार गिन लो, एक दो ये तीन और एक चार, यहाँ पॉइंट लगा दो। समझ में आया? एक और बार, अब ये इधर लिखा है zero point zero zero four, मतलब तीन डिजिट के पहले पॉइंट आया, स्क्वायर होने के बाद क्या हो जाएगा, तीन का हो जाएगा छः, तो छः के बाद तो चार चौको सोलह, अब छः गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पॉइंट लगाओ। अब सबको बढ़िया पॉइंट के नीचे पॉइंट लिख के टोटल कर देना, आंसर निकाल देना, आपका आंसर यह जाएगा। बस यही बताना चाहता हूँ कि दो का चार होगा, चार का आठ होगा, तीन का छः होगा स्क्वायर होने के बाद। मतलब दो पॉइंट, दो डिजिट के बाद अगर पॉइंट लगा है यहाँ, तो स्क्वायर होने के बाद चार के बाद लगेगा वो, ये मैं बताना चाह रहा हूँ। ज़रूर करके देखना, आपको आंसर आ जाएगा और आप कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होंगे अगली बार से, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, एक क्वेश्चन ये भी आया जीके का, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। In which of the following state is the Bomdila pass located. दोस्तों ये पासेस से बड़े क्वेश्चन आते हैं कि ये वाला पास कौन सा, नाथुला पास कौन सा है, है ना, बारालापचा पास कौन सा है, काराकोरम पास कौन सा है, है ना, बहुत सारे पास आते हैं, बहुत मानस पास कौन सा है, बहुत सारे पास होते हैं। तो अभी के लिए सुनो कि बॉमडिला पास कहाँ है दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश में। क्योंकि अरुण नाम का बंदा था, हमने ट्रिक बनाई थी कि अरुण नाम का बंदा था और भैया वो अपने पापा से बोल रहा पापा मेरे को लक्ष्मी बम दिला दो, वही सुतली बम, बम फोड़ूंगा मैं तो। तो बस ये ट्रिक बनाई थी। तो मेरी सिस्टर ने वर्ल्ड क्लास तरीके से ऑसम tricks के साथ वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक डल जाएगी, ज़रूर देख लेना, जीवन का हो जाएगा आपके उद्धार और आप कहेंगे क्या वीडियो मिला वर्ल्ड क्लास। चैलेंज है दोस्तों with due love and respect. Arun को चाहिए थे बम, तो पिताजी से बोल रहे थे पापा बम लच्छी बम दिला दो, तो पापा ने लच्छी बम तो नहीं दिलाया और दिए पर धमाधम पीटे पीटे में तो बेचारा रोने लगा। बस इतनी सी ट्रिक थी। अब देखो आगे एक ऐसा क्वेश्चन आया है, which of the following slogans were given by moderate leader. सबसे पहले अगर मॉडरेट लीडर आ गए तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि भैया मॉडरेट लीडर कौन थे, मॉडरेट मतलब नरम दल वाले लोग कौन थे, पता है क्या? दादा भाई नौरोजी, बदरुद्दीन तैयब जी, इस तरीके के लोग थे अपने, समझ में आया, गोपाल कृष्ण गोखले। तो ये मॉडरेट लीडर में आते हैं। मैंने इसका भी वीडियो बनाया तो उसमें मैंने सब साफ साफ बताया है कि कौन नरम दल का बंदा था और कौन गरम दल का बंदा था। लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, ये सब गरम दल के खिलाड़ी थे और ये बंदे नरम दल के थे। तो मैं आपको लिंक डाल दूंगा, आप ज़रूर देखिएगा, आपको वहाँ से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, पूरा इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में पता चल जाएगा। तो इसमें ये पूछा है कि किसने स्लोगन दिया था, है ना, मॉडरेट लीडर में। तो भैया ये सत्यमेव जयते का जो अपना वो था आंसर, ये किसने दिया था? ये अपने नरम दल मॉडरेट लीडर में दिया था। नरम दल में कौन थे? अपने पं-, पंडित मदन मोहन मालवीय, ये अपने नरम दल के खिलाड़ी थे, इन्होंने ये वाला स्लोगन बोला था। तो ये क्वेश्चन आया था, अगर ये पढ़ा होगा तो आपसे बनेगा, स्टैटिक पार्ट है, एक बार पढ़ लो। Satyameva Jayate was the slogan given by moderate leader Madan Mohan Malviya. Madan Mohan Malviya ने ये वाला स्लोगन बोला था भाई। दूसरा पॉइंट, Inquilab Zindabad was given by Hazrat Mohani. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंकलाब जिंदाबाद आपके दिमाग में जब आप सुनते हो तो आपके दिमाग में भगत सिंह आता है, लेकिन भगत सिंह ने सिर्फ इसको फेमस किया था, लेकिन बोला किसने था? हजरत मोहानी ने बोला था दोस्तों। किसने बोला था? हजरत मोहानी ने। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आ जाता है। ये देखिए साइमन गो बैक, ये किसने बोला था? ये लाला लाजपत राय ने बोला था, क्योंकि 1927 में भैया साइमन कमीशन आया था और 1927 के टाइम पे शासन किसका चल रहा था? लॉर्ड इरविन का शासन चल रहा था, लॉर्ड इरविन। ठीक है दोस्तों, तो ये इंपॉर्टेंट बात है, क्वेश्चन ऐसे आते हैं, वो ये पूछ लेंगे कि जब साइमन कमीशन आया था 1927 में, तब किसके शासनकाल में आया था, तो पता होना चाहिए लॉर्ड इरविन। ओके, तो ज़रूर ये पढ़िएगा, मैंने लॉर्ड इरविन के बारे में पढ़ाया, पढ़ाया हुआ अच्छे से, तो वो भी देखिएगा, लिंक डाल दूंगा मैं, है ना। अब देखो, ये देखिए सुल्तान मोहम्मद, है ना, अपना Mohammad Ghori was defeated by Prithviraj Chauhan in 1192 was a ruler from. क्या बात है, क्या क्वेश्चन है। देखो भाई एक बार फिर से पढ़ेंगे। सुल्तान महमूद गौरी जो था अपना मोहम्मद गौरी वॉज डिफीटेड, हार गया था पृथ्वीराज चौहान से ग्यारह सौ बयानवे में। तो वो कहाँ का रूलर था दोस्तों? वो अफगानिस्तान का रूलर था। अब मेरी बात बिल्कुल ध्यान से रखो क्योंकि क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन ये आता है कि भैया अपना फर्स्ट बैटल ऑफ तारेन कब हुआ था? T A double R A I N, first battle of Tarain कब हुआ था? वो हुआ था 1191 में हुआ था। मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में फाइट हुई थी। पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को पछाड़ दिया था, मोहम्मद गौरी हार गया था। पहली बार में भाई बहुत बुरा हार गया था, लेकिन दूसरे साल भाई ने क्या किया, मोहम्मद गौरी ने खूब तैयारी करके आया और दूसरे साल में 1192 में एक और फाइट करी भाई ने, किसने? अपने मोहम्मद गौरी ने, और पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया। एक बार फिर से बोलूँगा, पहली बार में पृथ्वीराज चौहान ने पछाड़ दिया भैया ग्यारह सौ इक्यानवे में, है ना, इंपॉर्टेंट है, इसका नाम होता है first battle of Tarain, T A double R A I N, याद रखिएगा, क्वेश्चन सीधा सीधा छपेगा। तब भैया ये हार गया था अपना मोहम्मद गौरी, लेकिन दूसरी साल भैया तैयारी करके आया, खूब तलवारबाजी सीख साख के आया और पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया उसने दूसरी साल, मतलब ग्यारह सौ बयानवे में पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया। ये क्वेश्चन भी आता है और ये क्वेश्चन अभी आ गया है कि भैया कहाँ का रूलर था, अफगानिस्तान का था, ठीक है। अब ये देखो, अब मैं अब एक इजिप्ट दिख गया मुझे, तो एक बढ़िया सा क्वेश्चन पूछता हूँ कि आपने अफ्रीका में है ये इजिप्ट, इजिप्ट में कौन सी नदी बहती है? अगर कोई चैंपियन बंदा है तो बताए दोस्तों। और मैंने कल ही एक वीडियो बनाया जिसमें प्रॉपर बताया है कि इजिप्ट में कौन सी नदी बहती है अच्छे से, वर्ल्ड क्लास तरीके से, तो ज़रूर बताइएगा अगर आप टैलेंटेड हो, पढ़ने वाले हो तो। I would love to see your comment. Okay, आगे देखो भाई, दो तीन क्वेश्चन और ख़त्म करते हैं। Identify the odd one out from the list given below, composition के हिसाब से। वीनस, मार्स, मरकरी, यूरेनस। इसमें यूरेनस आंसर क्यों आया? पहली बात क्योंकि अब ट्रिक सुनो पहले, फिर बताता हूँ मैं। ट्रिक यहाँ अपने यहाँ है सूरज दादा, ट्रिक बहुत शानदार है, ध्यान से बिल्कुल आंखें यही होनी चाहिए। Most valuable element Michael Jackson, तो जैक्सन का सन, ये हो गया सन, ठीक है।
ये अपने सूरज दादा है सबसे पहला प्लैनेट मरकरी, वी से वीनस, ई से अर्थ, एम से मार्स, जे से जुपिटर, एस से सैटर्न, यू से यूरेनस, एन से नेपट्यून। तो भैया देखो मोस्ट वैल्यूएबल एलिमेंट माइकल तक अपने कौन है? माइकल तक अपने सारे प्लैनेट रॉकी प्लैनेट हैं। रॉक्स मतलब रॉक्स बहुत बहुत ज़्यादा इसमें रॉक्स हैं, पत्थर पेड़ पहाड़ ज़्यादा हैं, पत्थर ज़्यादा हैं तो रॉकी प्लैनेट बोलते हैं इसको। लेकिन जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपट्यून ये गैसियस प्लैनेट है दोस्तों, इनको जोबियन प्लैनेट भी बोलते हैं। इनमें क्या गैसों से बने हैं ये सारे प्लैनेट, इनमें हवा हवा बहुत ज़्यादा है। इसीलिए ये क्वेश्चन ये बना कि भैया कंपोजिशन के हिसाब से बताओ कि ऑड कौन सा है। तो आपको पता है मोस्ट वैल्यूएबल एलिमेंट माइकल, तो भैया माइकल तक तो अपने पूरे रॉकी प्लैनेट है, लेकिन ये यूरेनस अकेला है जो कि गैसियस प्लैनेट में आता है। समझ में आया? एक बार ट्रिक फर्स्ट बताऊंगा, ध्यान से सुनना। Most valuable element Michael Jackson और सन, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछता है एग्जामिनर, सुनो। वो पूछ लेगा कि भैया सन के सबसे स्पीड में चक्कर कौन लगाता है, तो मरकरी सबसे पास में मेरे भाई, तो सबसे पहले मरकरी चक्कर लगा के जाएगा, जिस कदर शंकर जी के गणेश जी ने चक्कर लगा के आ गए थे कार्तिक को बेवकूफ़ बना के। कार्तिक बेचारा मोर पे जा जाके इधर उधर उड़ रहा था, लेकिन भाई चक्कर लगा के कहने लगे कि आप ही तो करता धरता हो। समझ में आया, याद आई आपको कहानी? बस वो गणेश जी ने ऐसे बेवकूफ़ बनाया था कार्तिक को। चलो दूसरा most valuable element Michael Jackson और सन। क्वेश्चन ये पूछा गया एग्जामिनर कि सूरज दादा के सबसे देर में चक्कर कौन लगाता है, तो दोस्तों सबसे दूर है अपना नेपट्यून, तो नेपट्यून सबसे देर में चक्कर लगाएगा। क्वेश्चन ये पूछेगा एग्जामिनर कि सबसे बड़ा प्लेनेट कौन सा है भैया अपना पूरा, तो वो दोस्तों जुपिटर सबसे बड़ा प्लेनेट, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछेगा एग्जामिनर कि सबसे स्पीड में कौन सा प्लेनेट जो खुद पे खुद की एक्सिस पर रोटेट करता है, खुद की जगह पे ही रोटेट करता है, चक्री की तरह घूमता है, तो वो सबसे स्पीड में जुपिटर ही घूमता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन ये पूछेगा वो कि अर्थ की जुड़वा बहन किसको बोलते हैं, कौन से प्लेनेट को अर्थ की जुड़वा बहन बोलते हैं, तो भैया अर्थ की, अर्थ तो ये है, उसकी जुड़वा बहन को वीनस को बोलते हैं। क्यों? क्योंकि अर्थ का जो शेप, साइज और एटमॉस्फेयर है वही वीनस का शेप, साइज और एटमॉस्फेयर है। ओके, एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा कि सबसे ज़्यादा मतलब रेड प्लैनेट किसको बोलते हैं, मार्स को बोलते हैं, क्योंकि दोस्तों मार्स में बहुत ज़्यादा गैसें गैस हैं, बहुत सारी गैसेस हैं और वो पूरा लाल दिखता है, इसलिए उसको रेड प्लैनेट भी बोलते हैं। और मैं आपको मार्स से एक बात बताना चाहता हूँ दोस्तों, टाइम मिलेगा तो ज़रूर टाइम निकाल के अभी पढ़ने के बाद, एक मूवी है द मार्शियन करके, क्या है, the M A R T I A N, the Martian movie ज़रूर देखिएगा दोस्तों, दिल खुश हो जाएगा, हंड्रेड एंड थाउजेंड परसेंट, बिल्कुल थाउजेंड परसेंट गारंटी आप खुश हो जाएंगे। आप कहेंगे गौरव सर क्या चीज़ बताइए, मतलब दिल खुश हो जाएगा, आप कहेंगे यार क्या मूवी मिली है, ज़रूर देखिएगा दोस्तों, है ना, मतलब अच्छा भी लगेगा आपको और सीखने को मिलेगा कि भैया मार्स प्लेनेट कैसा है। ओके चलो भाई इतनी बात हो गई। लास्ट बात देखिए, लास्ट है शायद, ये खत्म करते हैं। Which city is called as the Pittsburgh of India, ये किसको बोलते हैं, कौन सी सिटी को पिट्सबर्ग ऑफ इंडिया बोलते हैं दोस्तों, ये जमशेदपुर को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? जमशेदपुर को। ये स्टैटिक पार्ट है, इसका मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया with the help of tricks, description link में डाल दूंगा, जरूर देखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो आप धुआं धुआं कर दोगे, धूम मचा दोगे। बस भाई और क्या है, लास्ट क्वेश्चन देखिए, हाँ लास्ट है, सेकंड लास्ट है। हॉकी मीन्स ये, तो फाइंड द कोड फॉर ये। इसमें ये हुआ है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, इसमें ये हुआ है, पहले हॉकी लिखा उसने H O C K E Y, और ये क्या लिखा हैपनेड, H P E N I D. तो इधर एच का एच मतलब यहाँ जीरो ऐड हुआ है, ओ ओ बोले तो पंद्रह, पी बोले तो सोलह, तो प्लस वन ऐड हुआ है, सी मतलब तीन और ई मतलब पाँच, तो यहाँ प्लस टू ऐड हुआ है, के मतलब ग्यारह, एन मतलब चौदह, मतलब प्लस थ्री ऐड हुआ है, और इधर क्या हुआ, प्लस फोर हुआ है, है ना, क्योंकि ये ये पाँच और चार नौ, आई मतलब नौ होता है, और ये प्लस फाइव। तो सीरीज चल रही दोस्तों zero plus one plus two plus three plus four और प्लस फाइव की। बस इसको उठाओ और प्लस जीरो से स्टार्ट कर दो, प्लस जीरो सी का सी रहेगा, ये देखो सी का सी है, एक आ गया। अब प्लस जी के बाद क्या आएगा, एच आएगा, देखो एच एक में ही आ रहा है, खेल खत्म, आंसर आ गया आपका, क्योंकि zero plus one plus two plus three plus four चल रहा है। तो ज़रूर देखिएगा, ऐसे क्वेश्चन आते हैं और आपको हेल्प मिलना चाहिए, आप गलत मत करना, बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं ये, है ना। चलो भाई, और क्या है, लास्ट क्वेश्चन शायद ये, इसमें बोला है एक मैथ का बढ़िया सा क्वेश्चन है, ये आता ही है, ज़रूर आता है। तो इसमें क्या करना पड़ेगा, इसमें वैल्यू रखनी पड़ेगी। ऐसी क्वेश्चन देखिए ना, सबसे पहले आप रखो, मान लो सिक्सटी रखो या थर्टी रखो, पहले सिक्सटी रख के देख लेते हैं और सिक्सटी से आंसर आ जाएगा। क्यों, देखो बताता हूँ, क्योंकि कॉस स्क्वायर मतलब अपना सिक्सटी क्या होता है, कॉस कॉस स्क्वायर सिक्सटी होता है अपना वन बाई टू, तो वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो आंसर क्या आएगा, one by four minus sine square sixty रखेंगे तो क्या होता है, रूट थ्री बाई टू होता है, तो रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो थ्री बाई फोर आएगा। अब इसका देखो डिनोमिनेटर सेम है तो फोर का फोर रहेगा, तीन में से एक गए तो बचे दो, दो एक कम दो, दो दो तीन चार आ गया, वन बाई टू बराबर वन बाई टू, सेटिस्फाई मतलब आंसर आपका सिक्सटी। फटाफट ज़्यादा वैल्यू रखना और धूम मचा देना, इसके लिए आपको याद करनी पड़ेगी वैल्यू। अगर याद नहीं होती तो कोई कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दे, मैं उसके लिए वो टेबल बनाकर उसको याद करवा दूंगा अच्छे से। ओके, अब बाकी पढ़ना ज़रूर, क्योंकि यहाँ बहुत सरल क्वेश्चन होता है ये। और क्या देखो एक बढ़िया सा क्वेश्चन ये आया है कि which schedule deals with the allocation of seats by the states and union territory in the upper house of the parliament. कौन सा शेड्यूल है जिसमें भैया सीट्स के बारे में बताया है कि यूनियन टेरिटरी और स्टेट्स में सीट्स अलोकेट होंगी, कौन सा शेड्यूल है दोस्तों, ये फोर्थ शेड्यूल है। इसकी एक world class awesome hundred and ten percent guarantee, आप खुश हो जाएंगे। एक ट्रिक बनाई दोस्तों मैंने, वो है ट्रिक है T E A R S, tears of old P M. क्या है tears of old P M? T से अपना क्या बोला यूनियन टेरिटरीज, ई से इमोल्यूमेंट्स, ए से अफर्मेशन एंड ओथ, इसे आर से राज्यसभा की सीट, एस से शेड्यूल्ड ट्राइब्स है ना, ओ, ओ से अपना अदर ट्राइबल एरियाज है ना, ओल्ड ऑफ और एफ से फेडरल लिस्ट है ना, फिर ये ऑफिशियल लैंग्वेज, फिर ये अपना क्या बोलते हैं लैंड रिफॉर्म्स, ये डिफेक्शन लॉ, और पी से अपना पंचायत, एम से म्यूनसिपैलिटी। प्रॉपर तरीके से बनाया दोस्तों, खुश हो जाएंगे जाके डिस्क्रिप्शन की एक बार लिंक चेक कर लेना, मतलब चेहरे पे आ जाएगी स्माइल और आप कहेंगे क्या वीडियो मिला भाई, मज़ा आ गया। तो ज़रूर जाके देखिएगा, बहुत हेल्प मिलेगी आपको, आपकी हेल्प करने के लिए वीडियो बनाया मैंने, है ना।
इस बार फटाफट पढ़ लो, इसमें क्या लिखा देखो, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, जब वहाँ से आ गए तो यहाँ से भी आ सकता है। Fourth schedule deals with the allocation of seats by the state and the union territories in the upper house of the parliament. ठीक है भाई, और क्या है आगे? The third schedule deals with the forms of oaths and affirmation of ministers, MP, जजेस of the Supreme Court and High Court, CAG. मैंने बताया ना T E A R S. तो तीसरे नंबर पर क्या अफर्मेशन, देखो थर्ड शेड्यूल में अफर्मेशन के बारे में बताया कि भैया अपने जो एम पीज होंगे, member of parliament, supreme court के जज होंगे, हाई कोर्ट के जज होंगे, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल होंगे, ये इन सब की अफर्मेशन होगी। शपथ लेंगे, हाँ भैया हम भारत के निवासी हैं और हम इस पोस्ट पर रह के भारत का भला करेंगे, ये करेंगे, दंड तूफान करेंगे, ये अपनी वो करते हैं, कसम खाते हैं। फिफ्थ में क्या बोला है? The fifth schedule deals with the provision related to the administration and control of scheduled areas and scheduled tribes, areas and tribes requiring special protection. मैंने क्या बताया? T E A R S, ठीक है, तो एक दो तीन चार पाँच, मैंने बोला ना वही शेड्यूल एरियाज। तो फिफ्थ शेड्यूल में पूरे शेड्यूल एरियाज के बारे में बताया, ये हो गई उसकी ट्रिक। तो वीडियो ज़रूर जाकर देखना अगर ग्रोथ चाहिए और लगता है कि हाँ भाई कंटेंट सही है तो। लास्ट फिर क्या है? Sixth schedule deals with the provision made for the administration of tribal areas in north eastern states of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. तो भैया क्वेश्चन देखो सिक्स्थ में क्या बताया मैंने, T E A R S O F, ठीक है। तो ये सिक्स्थ है, एक दो तीन चार पाँच छः। तो अपने ये क्या अदर ट्राइबल एरियाज, देखो अदर ट्राइबल एरियाज आ गए ना, अदर ट्राइबल एरियाज है ना। तो मैंने इस तरीके से इसको ट्रिक बनाई थी। तो इसमें सिक्स्थ शेड्यूल के बारे में बात करी गई है। क्वेश्चन ये आ जाता है कि सिक्स्थ शेड्यूल में भैया ऑप्शन दे देगा वो आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम की जगह लिख देगा वो, और मिजोरम की जगह लिख देगा वो राजस्थान। तो वो पूछेगा कि भैया राजस्थान इसमें था कि नहीं, तो आपको पता होना चाहिए नहीं भाई आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम था, राजस्थान नहीं था, तो आंसर गलत कर देना। इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा। और इसकी ट्रिक मैंने ये बनाई थी ए टी एम एम, क्या बनाई थी? ए टी एम एम, मुझे याद हो गया, ए से आसाम, टी से त्रिपुरा, एम से मेघालय, एम से मिजोरम। ओके, आपको भी पक्का याद रहेगा, दिल देख कर खुश हो जाएगा आपका कि भाई क्या चीज़ बनी है ना, क्या मिली है। ये देखो लास्ट ये अब तो भैया which of the following hydrocarbon is termed as fruit ripening gas. दोस्तों अपने ये अपने आम पपीता पकाने के लिए कौन सी गैस काम आती है? सीधी सीधी इथाइलिन आती है। बेसिक क्वेश्चन है, पता होना चाहिए। और क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, what is the capital of Nigeria. Nigeria अपना एक देश है, उसकी कैपिटल क्या है दोस्तों? अबूजा। बेसिक क्वेश्चन है, गलत मत कर देना। अगर आपको समझ में नहीं आते भैया कंट्री कैपिटल कहाँ से याद करूँ, प्लेलिस्ट ऑलरेडी शानदार वाली with the help of tricks बन चुकी है, सारे के सारे कैपिटल एक ही बार में आपको याद होंगे, गारंटी गौरव तिलथिया की, जाके ज़रूर देखना। और क्या भाई, एक क्वेश्चन मिसिंग नंबर का आया, इसमें क्या हुआ, छः दिया, दो सौ पंद्रह, बारह और ये, तो बताओ छः का क्यूब क्या होता है, सीधा सीधा दिख रहा है, छः छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में से एक गए तो दो सौ पंद्रह, ठीक है, दो सौ पंद्रह, ठीक है। इसी तरीके से बारह का क्यूब क्या होता है, one seven two eight, one seven two eight में से एक चला गया तो one seven two seven answer आ गया। इस तरीके से आपका दिमाग चलना चाहिए और ये चल जाएगा, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। चलो दोस्तों, thanks for watching this video, please do comment. अगर वीडियो सच में पसंद आया हो, कुछ सीखने को मिला हो तो कमेंट करके अपनी दिल की बात बता दे कि मैंने कैसा पढ़ा है और आपको समझ में आया कि नहीं, और क्या वीडियो लाऊं वो भी बता दे कमेंट बॉक्स में, जो बोलेंगे वो वीडियो बनाऊंगा मैं। If you really like this video then you must subscribe. दोस्तों अगर लगता है कि वैल्यूबल कंटेंट है, कुछ सीखने को मिल रहा है और कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। आने वाले समय में आपको बहुत शानदार शानदार ऑसम वीडियोस मिलेंगे with the help of tricks.
और आपकी हेल्प करने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में ऑसम वीडियोस डाल दूंगा with the help of tricks, तो जरूर जाके देखिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। एंड लास्ट बात, रिवीजन इज द की, बार बार रिवाइज करें और लाइफ में आगे बढ़ें। Thank you so much, never ever give up, be consistent towards your goal and be proud of who you are.